बच्चों, मैं आज आपको कक्षा छः का पाठ हेर फेर, जिसके लेखक हैं सुदर्शन जी, पढ़ाने जा रही हूँ। पाठ का सार। एक गरीब मजदूर था। कौन था? बहुत गरीब मजदूर। वे सारा दिन खून पसीना एक करके, कर देने के बाद दो आने फटी चादर के कोने में बांधकर अपने कच्चे झोपड़े की ओर चल पड़ा। उसने पूरे दिन मेहनत करी और उसे क्या मिला? सिर्फ़ दो आने। और वो उसने किसमें बाँध दी? अपनी फटी चादर के कोने में। झोपड़े से धुआँ निकल रहा था। जो उसका झोपड़ा था, उसमें से क्या निकल रहा था? धुआँ। वो समझ गया कि उसकी माँ उसके लिए खाना बना रही है। उसके झोपड़े में उसकी माँ और वो अकेले रहते थे। उस झोपड़े में कौन रहता था? उसकी माँ और मजदूर दोनों अकेले रहते थे। उनके घर में दो चार बर्तन और एक चूल्हा था। उनके घर में कोई सामान नहीं था, सिर्फ़ दो चार बर्तन थे और एक चूल्हा था। उसी समय उसके सामने से एक बारात जा रही थी। उसके मन में ख्याल आया कि कभी मेरी भी शादी होगी। उसकी बारातियों से हाथापाई हो गई। लोगों ने उसे उठाकर एक कोने में फेंक दिया। रात हो चली थी, वो वहीं बैठ गया। मतलब रात हो गई थी तो वो वहीं बैठ गया। वो आकाश में देखकर बोलने लगा, हे प्रभु, तुमने हम गरीबों को पैदा क्यों किया है? आखिर दुनिया को हमारी ज़रूरत कहाँ है? मतलब शिकायत कर रहे हो भगवान से। कई वर्ष बीत गए, कई साल बीत गए और वो एक अमीर व्यक्ति बन गया। कौन बन गया अमीर व्यक्ति? वही मजदूर। नगर में उसका नाम हो गया। अब उसके पास रहने के लिए महल था। अब उसको वो झोपड़े में नहीं रहता था, अब महल में रहता था। नौकर चाकर थे। वो मजदूर अब धनी व्यक्ति बन गया था तो उसके पास नौकर चाकर थे। सवारी के लिए पालकी थी। एक दिन वो घर लौट रहा था तो उसकी पालकी रुक गई। सेवक ने बताया कि मजदूरों की बारात जा रही थी। उसके सेवकों को उन्हें सड़क से हटाने को कहा। अब वो अमीर व्यक्ति बन गया था तो उन्होंने मजदूर ने क्या कहा कि अब ये जो बारात आ रही है इनको हटा दो। कहा तो वहाँ डंडे बरसने शुरू हो गए। मतलब डंडे मारने लग गए मजदूर के नौकर। मजदूर जान बचाकर भागने लगे। मजदूरों की चीखें सुनकर उसका दिमाग खराब हो गया। किसका दिमाग खराब हो गया? धनी व्यक्ति का। उसने कहा, मैं यहीं आराम करूँगा। सड़क के किनारे गलीचे पर बैठ गया। उसे आभास हुआ कि वह कई वर्ष पहले भी यहाँ बैठा था। फिर वो ऊपर आकाश में देखकर बोला, हे प्रभु। फिर वो शिकायत कर रहा है, इन अभाग्य मजदूरों के पास कुछ भी नहीं है तो तुमने इन्हें पैदा क्यों किया? क्या सिर्फ़ इसलिए कि ये अमीर लोगों के रास्ते में आकर खड़े हों और हमारा समय नष्ट करें? आखिर दुनिया में इनकी क्या ज़रूरत है? बच्चों, ये पाठ का सार खत्म हो गया। अब इसके शब्दार्थ ध्यान से सुनना। सजल आंसुओं से भरी। रईस का अर्थ है धनी, साहूकार। विशाल का अर्थ है बहुत बड़ा। पाजी का अर्थ है दुष्ट या बदमाश। राजसी राजाओं का सा। खून पसीना, कड़ी मेहनत, ये आपका एक मुहावरा है इसमें। एक करना करना। बच्चों, ये पाठ का सार खत्म हो गया है। धन्यवाद।